हाय एवरीवन, सभी का वार्म वेलकम है Yet Your English Tutor पे। आज सुबह का The Hindu का फर्स्ट Editorial पढ़ेंगे, द energy conundrum इसका टाइटल है। बहुत इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, सोलर एनर्जी पे लिखा हुआ है, सौर ऊर्जा पे, और कैसे सौर ऊर्जा को जितना हमने हाइप कर रखा है इतनी ये एफिशिएंट नहीं है, इस चीज़ को इस आर्टिकल में बताया गया है। चलिए शुरू करते हैं इस इंटरेस्टिंग आर्टिकल को आज के क्विज के साथ में। पांच क्वेश्चंस आपके सामने हैं। आर्टिकल पढ़ते हुए कॉम्प्रिहेंशन पे थोड़ा ध्यान देना, ग्रामर वोकैब जो बताऊं उसको भी दिमाग में बिठाना। सॉल्यूशंस इस क्विज के क्लास के लास्ट में करवाऊंगा। आइए कुछ नया सीखते हैं। ऑलराइट, कह रहे जी An energy Conundrum. कॉनंड्रम का मतलब होता है पहेली, मिस्ट्री, जिसका कोई सोल्यूशन ना निकले। एनर्जी आप जानते हैं, ऊर्जा की बात हो रही है। कह रहा है ऊर्जा से जुड़ी हुई एक ऐसी पहेली हमारे सामने है जिसका सोल्यूशन निकालना बड़ा मुश्किल है। कॉनंड्रम नाम के वर्ड को देख लेना, इसको डिटेल में भी करवाएंगे आपको। पजल, एनिग्मा, मिस्ट्री इसको बोलते हैं, पहेली को कॉनंड्रम बोला जाता है। चलिए अब इसके टाइटल पैराग्राफ को देखेंगे क्या कहना चाह रहा है। कह रहा है जी solar power is important for India but it will not serve every energy need. कह रहे सोलर पावर जो है ना, सौर ऊर्जा जो है वो इंपॉर्टेंट है भारत के लिए, फॉर इंडिया। कह रहे लेकिन, लेकिन ये सर्व नहीं करेगी, ये फुलफिल नहीं करेगी, ये काफ़ी नहीं रहेगी हर एनर्जी नीड के लिए, भारत की सारी की सारी एनर्जी की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए। तो ज़रूर इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसके ऊपर बहुत सारे सपने मत पाल लो। सोलर एनर्जी की बहुत सारी लिमिटेशंस हैं, तो इतने सपने मत पाल लेना कि हम सब कुछ इसी से करेंगे, घर में भी इसी की बिजली आएगी, हमारी गाड़ियां भी सोलर पावर पे चलेंगी। तो इस सब का सब कर पाना सोलर के लिए थोड़ा मुश्किल होता है। चलिए, सोलर पावर आपका सब्जेक्ट है, इज इसकी वर्ब है, इट सब्जेक्ट है, विल नॉट सर्व इसकी वर्ब है। सर्व को सफाइज करना, फुलफिल करना, जस्टिफाई करना, है ना, सेटिस्फाई करना भी बोलते हैं। कॉमा इसलिए लगाया गया सेंटेंस के अंदर क्योंकि कॉमा के बाद में आपको मिलेगी बट नाम की कंजंक्शन। तो फैन बॉयज कंजंक्शन जब भी आपको मिले कहीं, आप उनके पहले कॉमा लगाते हैं अगर उनके बाद में क्लोज आया नया। फैन बॉयज कंजंक्शन याद है ना आपको, शायद आपको करवा चुके हैं कंजंक्शन चैप्टर में अच्छे से। F A N B O Y S, fan boys, for and nor but or yet and so. तो ये जो फैन बॉयज कंजंक्शन होती हैं, जैसे बट इनमें से आ गई ना फैन बॉयज, देखो बी से बन गया बट, तो फैन बॉयज कंजंक्शन से पहले आपको लगा देना होता है कॉमा, और बशर्ते क्या, इस कंजंक्शन के बाद में एक सब्जेक्ट हो और उसकी अपनी खुद की वर्ब हो। तो जब भी एक कॉम्बो मिले आपको कॉमा को लगा देना है। पंक्चुएशन का एक छोटा सा रूल है।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सारे रूल, सारे ग्रामर आपको और सारी रीडिंग करवाएंगे, उसके साथ में आपको सारी पहले दिखा देते हैं वोकैबुलरी। ये जो सारे वर्ड्स देख रहे हो ना, बड़े बड़े भारी भारी, ताकि इसको स्मूथली पढ़ पाएँ। एंड
टेस्ट के लिए आप सभी को मैं रेफर करता हूँ टेस्टबुक डॉट कॉम। आपने रिसेंटली फील किया होगा कि टेस्टबुक का जो पास है, चार सौ रुपये का पास अब हो चुका है पाँच सौ रुपये का। अब जिन लोगों ने पुराने प्राइसेस को मिस कर दिया था, बहुत ही अच्छा मौका है अगले दो दिनों के लिए सीधे सीधे आधी कीमत पे आप वन ईयर पास को अवेल कर सकते हैं। टेस्टबुक के लिंक पे जाओ, कमेंट सेक्शन में रखा है, चार सौ रुपये का पास आपको दिखाएगा टू डबल नाइन में। इस प्राइस पे ले लेना डिस्काउंट, जाना कूपन कोड लगाना वाई टी टेन। जैसे इस कोड को अप्लाई करोगे टू डबल नाइन वाला पास भी आपको मिलेगा टू सेवेंटी के अंदर। फोर्टी नाइन थाउजेंड मॉक टेस्ट हैं, छः सौ एग्जाम कवर्ड हैं, सिंगल पास है, एक साल की वैलिडिटी है। पैसे को सेव करें अगर वास्तव में टेस्टबुक पास लेने वाले थे, this is the right time.
चलो जी, पहला वर्ड आज का कॉनंड्रम वोकैब का। कॉनंड्रम मैंने आपको बता दिया, ऐसी पहेली जिसका सोल्यूशन निकालना बड़ा मुश्किल हो, एक पजल को बोलते हैं conundrum. Aarushi murder case is still a conundrum for the intelligence agencies. Intelligence, intelligence agencies के लिए, सीबीआई के लिए, पुलिस के लिए आरुषि मर्डर केस आज भी एक पहेली है। इनफैक्ट पूरे देश के लिए एक पहेली के जैसा है, कॉनंड्रम के जैसा है। एनिग्मा, मिस्ट्री, रिडल, पैराडॉक्स इसके सिनोनिम है। एनिग्मा को जरूर याद रख लेना, बाकी कुछ याद रख पाओ या ना रख पाओ। रिडल का मतलब होता है पहेली, मिस्ट्री का मतलब होता है राज, पैराडॉक्स का मतलब होता है विरोधाभास, और एनिग्मा का, एनिग्मा का मतलब होता है कोई हिडन छुपी हुई चीज़, है ना, एनिग्मा। चलिए, सफाइस, सफाइस का मतलब होता है टू बी सफिशिएंट होना। कल ही ये वर्ड करवाया गया था, आज फिर से आ गया है। अगर कोई चीज़ काफ़ी होती है, सफिशिएंट होती है, तो वर्ब फॉर्म में वो सफाइस करती है। जैसे four hours of studies, four hours of studies will not suffice your preparation. चार घंटे की स्टडीज़ काफ़ी नहीं होंगी आपकी प्रिपरेशन के लिए। The evidence may not suffice to prove his innocence. ये जो एविडेंस है, ये जो सबूत है, ये हो सकता है काफ़ी ना हो, सफाइस ना करें प्रूव करने के लिए, उसकी इनोसेंस को साबित करने के लिए, उसकी बेकसूरी को, है ना, निर्दोष को, निर्दोष को, निर्दोष की इनोसेंस को। चलो अगला वर्ड है परस्यूट, एक नाउन होता है। परस्यूट का मतलब होता है कोई डिज़ायर जिसका आप करते हो पीछा, कोई चेज, कोई हंट, आपकी एस्पिरेशन या आपकी क्वेस्ट। जैसे आपका परस्यूट है जॉब ले लूँ एक अच्छी, सरकारी, प्राइवेट, कहीं भी, है ना, अच्छी जॉब ले लूँ, तो ये आपका एक परस्यूट है, है ना। और भी परस्यूट हो सकते हैं, हर इंसान का कोई ना कोई परस्यूट होता है। इस वर्ड को आपको रूटीन लाइफ से, अ, कनेक्ट कर लेना है। The pursuit of happiness ends with the death. खुशी की जो चाह है वो हमेशा मौत के साथ ख़त्म होती है। तो एक पहेली, एक मतलब ये प्रॉवर्ब है इंग्लिश में कि मतलब इंसान अगर जब तक जिएगा तब तक वो उसको कोई ना कोई दुख जरूर रहेगा, है ना। परस्यूट ऑफ हैप्पीनेस जो है वो एंड्स विद डेथ होता है। चलिए वर्ड आर्टिकल में देखेंगे, इसका सिनोनिम देखेंगे क्वेस्ट।
अगला वर्ड है पेनिशिया, बड़ा ही कॉमन सा वर्ड है, एक ऐसी दवा जो सभी मर्ज की दवा हो, सारे के सारे डिसीजेस को सही कर दे, रामबाण बोलते हैं हिंदी में। पेनिशिया को एलेक्सिर भी बोला जाता है और नॉस्ट्रम भी इसका सिनोनिम है, लेकिन नॉस्ट्रम क्या होती है? एक फेक पेनिशिया, एक ऐसी दवा जो आपको बताई तो जाए कि ये काम करेगी लेकिन वो काम ना कर पाए, आपको पागल बना के बेची जाए, है ना, तो उसको बोलते हैं इंग्लिश में nostrum. Education is panacea to most social evils. Education panacea की तरह है, एजुकेशन रामबाण की तरह है ज़्यादातर सामाजिक बुराइयों के लिए, मोस्ट सोशल इविल्स के लिए। चलिए लास्ट वर्ड है जिसको हमने ऐड किया है, नया वर्ड है हेड विंड, और इसका एंटोनिम होता है टेल विंड। इनको याद करना बड़ा आसान है दोनों वर्ड्स को। देखो ये है प्लेन, ये है इसका हेड और ये है इसकी पूंछ। अब मुझे बताओ कौन सी विंड इस प्लेन को आगे जाने में हेल्प करेगी? हेड विंड हेल्प करेगी या टेल विंड? हेड विंड वो है जो उसके हेड पे पड़ रही है, टेल विंड वो है जो उसकी टेल पे पड़ रही है। अरे भाई जब टेल पे पड़ेगी पीछे से हवा आएगी तभी प्लेन आगे जाएगा, और अगर सामने से हेड पे प्लेन की ना, जो है नाक पे हवा पड़ रही है सामने से, तो प्लेन को पीछे ले जाएगी वो हवा, उसकी रफ्तार को कम करेगी। बात समझ में आ रही है ना? ये हेड है, ये टेल है, टेल पे पड़ गई तो वो हवा उसको प्लेन को आगे ले जाएगी, हेड पे पड़ गई तो वो हवा जो है उसकी रफ्तार को कम करेगी। तो हेड विंड का मतलब होता है एक अनफेवरेबल कंडीशन और टेल विंड का मतलब होता है अ वेरी फेवरेबल कंडीशन। दोनों एक दूसरे के एंटोनिम्स हैं। The global GDP has been experiencing headwinds of the pandemic and high inflation. दुनिया की जीडीपी जो है एक्सपीरियंस कर रही है हेडविंड्स को, अनफेवरेबल कंडीशंस को। एक तो है पैंडेमिक की और दूसरी है हाई इन्फ्लेशन की, चैलेंज या डिफिकल्टी भी बोल सकते हैं। तो दोनों वर्ड्स को दिमाग में बिठाना है बिल्कुल तरीके के साथ में, बिना रट्टा मारे। पांच छह वर्ड्स हैं, डिटेल में हो गए हैं। आ जाओ आर्टिकल पे, समरी दे दें आपको किस बारे में आर्टिकल लिखा हुआ है। समरी ये है कि सोलर एनर्जी सुनने में बहुत अच्छी लगती है, लेकिन इसके साथ में जुड़ी हुई है बड़ी कॉस्ट। सोलर सेल बनाओ, प्लांट लगाओ, जगह खरीदो, सोलर प्लांट भी बड़े बड़े लगाने पड़ेंगे, छोटे मोटे से काम नहीं होगा। तो ये सारी कंस्ट्रेंट्स की वजह से सोलर पावर जो है ना, इससे जितनी आशाएं हमने लगा रखी थी भारत ने, उतना ये काम कर नहीं पाई। और भारत का जो रिन्यूएबल एनर्जी का टारगेट है जो हमने दुनिया से कमिट किया हुआ है, उससे हम बहुत पीछे रह गए हैं। ऑलमोस्ट थर्टी या ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी फाइव परसेंट ही हम पूरा कर पाए हैं जो हमें करना चाहिए था अभी तक। हमारा आर्टिकल यही कह रहा है कि अब हमें फिर से ना रिविजिट करना चाहिए हमारी रिन्यूएबल एनर्जी की स्ट्रेटजी को, और देखना चाहिए क्या सोलर एनर्जी वास्तव में हम यूज़ कर पाएंगे, और अगर नहीं कर पाएंगे ना तो इसके ऊपर सपने गढ़ने बंद कर देने चाहिए। सोलर की जगह न्यूक्लियर एनर्जी है, विंड एनर्जी है, है ना, तो इन एनर्जीज पे दूसरी फॉर्म ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी पे भी फोकस किया जा सकता है। तो उस चीज़ के सपने मत पालो जो काम आपसे हो नहीं पा रहा। आज के आर्टिकल की टोन है जो है एनालाइजिंग, एनालाइज करके पूरी सिचुएशन को आपको बता रहा है। चलिए अब शुरू कर लें आर्टिकल को। सच में बता रहा हूँ, इंटरेस्टिंग आर्टिकल है ये, कहानी की तरह प्रोसेस करेंगे आप, नई नई चीज़ों को सीखेंगे। कह रहे हैं जी, at the core of India's energy transformation is its bet on solar power. कह रहे हैं बिल्कुल कोर पे, एट द कोर, कोर का मतलब होता है बिल्कुल अंदरूनी हिस्सा।
एक बिल्कुल बेस होता है ना किसी चीज़ का, आधार होता है, उसको बोलते हैं कोर। कह रहे बिल्कुल आधार पे है, अंदरूनी जगह पे है इंडिया की एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन के, एनर्जी, इंडिया की एनर्जी को लेकर के होने वाले बदलाव के। और कौन सी चीज़ है वो? वो है इंडिया की बेट, वो है इंडिया का जुआ। बेट मतलब जुआ, और किसके ऊपर? On solar power, solar power के ऊपर। तो भारत ने जो एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन करनी है कोल बेस्ड और crude oil based energy sources से हम जाना चाहते हैं रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज की तरफ। तो ये जो बदलाव जो हम करना चाहते हैं ना, इस बदलाव का आधार भारत सरकार ने क्या मान रखा है? सोलर पावर को मान रखा है। इस बेट को इन्होंने ऐसे किया हुआ है। चलिए, सेंटेंस का सब्जेक्ट है बेट। बेट का मतलब होता है जुआ। किसी चीज़ के ऊपर पूरा भरोसा लगा, लगा करके जब आप कुछ कोई चाल चलते हो तो वो आपकी बेट होती है ना, इसको जुआ भी बोल सकते हैं। बेट की वो है इस। अब आपका सवाल ये आएगा, सर ये अजीब सा सेंटेंस क्यों बनाया हुआ है? ये सब्जेक्ट को आपने बाद में रख दिया, वर्ब को पहले रख दिया, तो इसका कोई जवाब नहीं है। आर्टिकल के राइटर को लगा कि मुझे अपना सेंटेंस ऐसे बनाना चाहिए तो उसने बना दिया। आप इसको ऐसा भी लिख सकते थे, India's bet on solar power is at the core of its energy transformation. आ रही बात समझ में? ये भी लिखा जा सकता था, लेकिन इस केस में इसने ट्रांसफॉर्म करके इन्वर्ट करके लिख दिया, हेल्पिंग वर्ब को सेंटेंस के सब्जेक्ट से पहले ले आया। तो ये राइटर की अपनी खुद की जो है राइटिंग का स्टाइल होता है। चलिए आगे करें, based on a commitment to address the global climate crisis, India has promised to source nearly half its energy from non fossil fuel sources by 2030। कह रहे अपने उस कमिटमेंट के आधार पे, अपने उस वचन के आधार पे जो है एड्रेस करने का, सोल्यूशन करने का, और किसका भाई? ग्लोबल क्लाइमेट क्राइसिस का, दुनिया भर में होने वाले क्लाइमेट क्राइसिस का। इसको बंद कर दें इसी को, एक मिनट रुकना। चलो आवाज़ कर रहा है ना, कह रहा है जी इस कमिटमेंट के आधार पे अगर देखा जाए है ना, तो इंडिया ने प्रॉमिस किया हुआ है, इंडिया ने किया हुआ है वादा, और किस चीज़ का भाई? कि हम सोर्स करेंगे, हम लेकर के आएंगे लगभग आधी, लगभग हाफ अपनी एनर्जी को, और कहाँ से हम लेकर के आएंगे? नॉन फॉसिल फ्यूल सोर्सेज से, ऐसे सोर्सेज से जो फॉसिल फ्यूल पे बेस्ड नहीं है, कच्चे तेल पे आधारित नहीं है। और कब तक लाएंगे? बाय 2030। तो ये वादा इंडिया ने दुनिया के सामने कर रखा है कि 2030 में हमारा 50% एनर्जी जो है कोल से या इन सब चीज़ों से नहीं आएगा, तेल वेल से नहीं आएगा, हमारा जो है सारा 50% आएगा सोलर से, विंड से, न्यूक्लियर एनर्जी से। कह रहा है और दूसरा वादा क्या है? दूसरा वादा ये है, in the shorter term source at least 60% of its renewable energy from solar power. और शॉर्ट टर्म में इंडिया का दूसरा वादा ये है कि ये सोर्स करेगा, लेकर के आएगा अपनी रिन्यूएबल एनर्जी के 60% को सोलर पावर से। समझ में आ रही है पूरी कैलकुलेशन? टोटल का आधा आएगा रिन्यूएबल से, और जो रिन्यूएबल से आएगा उसका भी 60% आएगा खाली सोलर से। ऐसा कमिटमेंट हमने कर रखा है। इंडिया की वर्ब है हैज प्रॉमिस्ड, सोर्स करना, किसी चीज़ को कहीं से लेकर के आना। आ, और कुछ देखने वाला इसमें है नहीं। चलो अब देखो इस सेंटेंस में एक एरर है, आप खुद ढूंढ सको तो पहले ढूंढ के बताओ।
आगे कॉन्सेप्ट आएगा वहाँ पे फिर मैं घुमाऊंगा, इस सेंटेंस तक आपकी नज़र लगाऊंगा, है ना, उस कॉन्सेप्ट को बताऊंगा। पहले एक बार खुद से कोशिश करो, कहीं वो एरर आपको दिख रही हो तो। चलो डालना कमेंट्स में जिनको दिख गई हो। कह रहे हैं जी, however a disclosure in parliament by the minister for power new and renewable energy suggest that India faces significant headwind in this quest. कह रहे हैं हालांकि जो डिस्क्लोजर आया, डिस्क्लोजर का मतलब होता है ऐलान, एक रेवलेशन, है ना, और किस में आया, पार्लियामेंट में आया, यानी कि संसद में आया, और हमारे उन मिनिस्टर के द्वारा जो है ऊर्जा ऊर्जा मंत्री न्यू और रिन्यूएबल एनर्जी के भी। कह रहा है एक डिस्क्लोजर जो ऐसा आया ना, ये ऐसा सजेस्ट करता है, ऐसा बताता है कि इंडिया अभी भी फेस कर रहा है बहुत बड़ी बड़ी चुनौतियों को, हेडविंड को, चैलेंजेस को, और किसमें, अपनी इस क्वेस्ट में, अपने इस ख्वाहिश में। तो ये जो ऊपर हमने सोचा है ना, इस ख्वाहिश के अंदर बड़े बड़े हेडविंड, बड़े बड़े चैलेंज हमें देखने को मिलेंगे। हेडविंड याद है ना आपको, जो हेड पे पड़े वो हेडविंड होगी जो अनफेवरेबल हो, जो टेल पे पड़े वो टेल विंड होगी जो फेवरेबल हो। तो हेडविंड मतलब चैलेंजेस। चलो सेंटेंस की स्ट्रक्चर देखेंगे। डिस्क्लोजर की वर्ब है सजेस्ट, डिस्क्लोजर का मतलब है ऐलान, इंडिया की वर्ब है faces. Quest, aspiration, chase, desire, hunt, आपकी किसी काम को करने की चाह कहलाती है क्वेस्ट। कह रहा है a key central policy to source solar power is facilitating the establishment of large solar parks. कह रहा है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंट्रल जो पॉलिसी है, और किस चीज़ के भाई, ये पॉलिसी है सोर्स करने की सोलर पावर को, लेकर के आने की सोलर पावर को। कह रहा है वो पॉलिसी है इज फैसिलिटेट करना, और किसको, इस्टेब्लिशमेंट को बड़े बड़े सोलर पार्क्स की। तो सोलर पॉलिसी में हमारी एक ही चीज़ में सारा जो है एक्सपेक्टेशन है कि हम बड़ा सा सोलर पार्क बनाएंगे, है ना, और उस सोलर पार्क से क्या होगा, कह रहे हैं small solar power projects usually translate to higher per unit production cost. तो सेमी कॉलम लगा के आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहा है कि छोटे जो सोलर पावर प्रोजेक्ट होते हैं ना, छोटे, अक्सर वो ट्रांसलेट टू करते हैं, अक्सर वो एंड अप इन होते हैं, अक्सर उनका ये नतीजा निकलता है कि उनसे होती है higher per unit production cost. Solar ऊर्जा को बनाने की जो कॉस्ट है पर यूनिट की, उनसे होती है हायर। तो हमारा की जो है ना सेंट्रल पॉलिसी का सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट यही है कि हम बड़े सोलर पार्क बनाएंगे, सस्ते में सौर ऊर्जा बनेगी। फैसिलिटेटिंग की वर्ब है इज, प्रोजेक्ट्स की वर्ब है ट्रांसलेट टू। ट्रांसलेट टू करने का मतलब होता है रिजल्ट इन होना, किसी चीज़ में डेवलप इन टू होना, है ना। ट्रांसलेट टू या इन टू दोनों तरीके से इसको लिख सकते हैं। फैसिलिटेट करने का मतलब होता है फैसिलिटी देना, प्रमोट करना, हेल्प करना किसी चीज़ को। तो यही करना चाहते हैं हम कि सोलर पार्क्स को इस्टेब्लिश करने की जो चीज़ है इसको हम फैसिलिटेट करें, सरकार की तरफ से इसको प्रमोशन मिले। अब फिर से आपका सवाल आएगा, सर ये सेंटेंस तो समझ लिया, अगेन फैसिलिटेटिंग से पहले इसको रखा गया है, तो कैसे पता लगेगा मुझे कि सेंटेंस जो है इन्वर्टेड है? इन्वर्टेड सेंटेंस है ना, ये सब्जेक्ट से बाद में वर्ब होती है, लेकिन यहाँ देखो वर्ब पहले है, सब्जेक्ट बाद में है, इन्वर्जन हुआ हुआ है। तो ये इन्वर्जन क्यों हुआ है? अब मैं आपको इसको थोड़ा सा सिस्टमेटिकली समझा देता हूँ। इसको बोलते हैं बिना बात का इन्वर्जन। कॉन्सेप्ट है इंग्लिश में, देखो कैसे होता है। Your cooperation is very critical to the success of the project. आपका जो कोऑपरेशन है बहुत ही क्रिटिकल है सक्सेस के लिए इस प्रोजेक्ट की। आपके कोऑपरेशन की वजह से ही इस प्रोजेक्ट को हम कामयाब कर पाएंगे। अब देखो एक तो था ये सेंटेंस, अब देखो दूसरा sentence, your cooperation in helping us to figure out the best ways to accomplish the task is very critical to the success of the project. आपका जो कोऑपरेशन है हमें मदद करने में कि हम फिगर आउट करें सबसे अच्छे तरीकों को पूरा करने के, अकॉम्प्लिश करने के इस टास्क को, इस काम को, ये कोऑपरेशन बहुत क्रिटिकल है इस प्रोजेक्ट की सक्सेस में। जब भी राइटर के पास में सब्जेक्ट बहुत बड़ा हो जाए, देखो ये सब्जेक्ट है ना, इसके साथ में ही ये पूरा का पूरा फ्रेज जुड़ा हुआ है, कोऑपरेशन से अलग नहीं है। तो एक्चुअल में सब्जेक्ट जो है ना ये पूरा का पूरा फ्रेज है आपका, आपका कोऑपरेशन इस प्रकार का। तो जब भी सब्जेक्ट बहुत बड़ा हो जाए तो राइटर डरता है अपनी वर्ब को बाद में रखने के, उसको लगता है कि मेरी वर्ब कोई कंफ्यूज ना हो जाए किसी और चीज़ से, मेरी वर्ब को कहीं किसी और सब्जेक्ट से जोड़ करके ना देखना जाने लगे, तो वो कर देता है इन्वर्जन। अब वो देखो कैसे करता है, वो ऐसे लिखेगा, यहाँ देखो नीचे यहाँ लिख रहा हूँ, ये इजी टू रीड है, very very critical to the success of the project, project. अब यहाँ लगा देंगे हम वर्ब, ऐसे उठा के यहाँ से लगा देंगे वर्ब, और फिर इसके बाद में लगा देंगे सब्जेक्ट, ठीक है, ए ऐसे। अब देख रहे हो, is your cooperation in helping us to figure out पूरा बन गया। अब ये सेंटेंस इजी टू रीड है और ये सिर्फ इसलिए बनाया गया है ताकि सब्जेक्ट और वर्ब को आसपास भी रख दिया जाए और बात जो है वो टेढ़ी मेढ़ी भी ना हो। अरे बात समझ में, ये पूरा फ्रेज सब्जेक्ट के बाजू में है, अभी भी सब्जेक्ट अभी भी वर्ब की बाजू में है और वर्ब थोड़ी सी पहले ही तो आई है, बाकी सेंटेंस तो बिल्कुल वैसा है। तो इसको बोलते हैं बिना बात का इन्वर्जन। ये थोड़ा मैंने एडवांस और डिटेल में बता दिया है, कुछ बच्चों के दिमाग में आता है कि सर ये क्यों हो गया, क्यों हो गया, तो ये रीजन है इसका, है ना। ये पूरा सब्जेक्ट था आपका facilitating the establishment of large solar parks. चलो अब आगे बढ़ते हैं, है ना। जिनको समझ में ना आया हो, जो नए बच्चे हैं अभी ज़्यादा लोड मत लेना, बेसिक्स पूरे कर लो, ये चीज़ें आपको और अच्छे से समझ में आएंगी। कह रहा है and so in 2014 the centre announced the solar parks and ultra mega solar power projects policy to facilitate the creation of large parks. तो हमारी मेन पॉलिसी यही थी, बड़े पार्क्स बनाएंगे। इसलिए 2014 में जैसे ही सरकार चुनाव जीती, बीजेपी गवर्नमेंट, इस सेंटर ने अनाउंस कर दिया, क्या अनाउंस कर दिया, सोलर पार्क्स को और ultra mega solar power projects को, बड़े बड़े पार्क्स के प्रोजेक्ट की पॉलिसी को। और क्यों किया? ताकि ये फैसिलिटेट कर सके, प्रमोट कर सके क्रिएशन ऑफ लार्ज पार्क्स को। तो एक सरकारी पॉलिसी का अनाउंस कर दिया हमारी सरकार ने कि प्राइवेट प्लेयर्स आगे आएँ और बड़े बड़े पार्क्स बन सकें, इस पॉलिसी का फायदा उठा करके। सेंटर की वो है अनाउंस्ड, फैसिलिटेट करना, किसी चीज़ को प्रमोट करना।
कह रहे the initial plan was to set up 20 parks capable of generating at least 20,000 megawatt by 2019। कह रहे जो इनिशियल प्लान था, शुरुआती जो योजना थी हमारी, एजेंडा जो था वो था सेटअप करने का, इस्टेब्लिश करने का 25 बड़े बड़े पार्क्स को। और कौन से 25 पार्क्स हैं भाई ये? जो वो हैं कैपेबल, जो हैं सक्षम इस काम को करने के। और किस काम को? जनरेट करने के कम से कम 20,000 मेगावाट की सोलर पावर को 2019 तक। तो ये प्लान था हमारा कि कैसे भी करके 20,000 मेगावाट को 2019 तक हर साल जो है इतनी कैपेसिटी के 25 पार्क्स हम बना दें। अब ये प्लान बढ़ गया आगे। कह रहे in 2017 the government scaled this to 61 parks with target of 40,000 megawatt. तो 2014 में ये सोचा था कि 25 बनाएंगे, 3 साल बाद सरकार ने बोला नहीं नहीं 25 नहीं बनाएंगे। 2017 में सरकार ने स्केल कर दिया। स्केल का मतलब है इंक्रीज कर देना इस, इस पूरी जो है 25 के आंकड़े को 61 पार्क्स तक, और टारगेट लगा दिया है 40,000 मेगावाट का। तो हमने और बड़े सपने जो है सोलर से पाल लिए 3 साल बाद। अब लेकिन हुआ क्या, आज 22 हो चुका है। कह रहा है जी it emerges however as of 2022 that only a fourth of the capacity has been achieved. कह रहा है लेकिन ऐसा इमर्ज होता है, उभर करके आता है, हालांकि कि अगर 2022 की बात करें तो लगभग 1/4, एक चौथाई जो है इस पूरी कैपेसिटी का वो अचीव किया जा, जा चुका है। तो 40,000 का एक चौथाई मतलब 10,000 ही हम अभी तक बना चुके हैं। कह रहा है that is, जो कि ऐसा है, that is projects worth 10,000 megawatt have been commissioned. तो वही बात है कि जो प्रोजेक्ट्स हैं जिनकी वर्थ है 10,000 मेगावाट उनको कमीशन किया जा चुका है। कमीशन करने का मतलब होता है किसी चीज़ को ऑफिशियली इंप्लीमेंट करना। 10,000 मेगावाट के प्रोजेक्ट्स हुए हैं, या तो बन गए हैं या बन चुके हैं या काम कर रहे हैं, मतलब कैसे भी करके वो सिस्टमेटिक सिस्टम का जो है हिस्सा बन चुके हैं। चलो, इट की वर्ब है इमर्जेस, इमर्ज का मतलब उभरना, 1/4 इसकी वर्ब है हैज़ बीन अचीव्ड। याद है ना, जब शुरू में अ या 1 आ जाए तो फोर्थ के आगे आपको एस नहीं लगाना है। मान लो यहाँ पे लिखा होता थ्री फोर्थ, थ्री फोर्थ, फिर थ्री फोर्थ लिखना पड़ता इस 3 की वजह से, लेकिन अ लगा हुआ है ना या 1 भी लगा होता है अ की जगह, तो उस केस में एस को लगाना जरूरी नहीं होता, नहीं लगाना होता। और जो वर्ब आती है ना 1/4, 2/4, 3/4, कोई भी ऐसा रेशो हो उसकी वर्ब होती है ऑफ के बाद में रखे हुए नाउन के हिसाब से। तो कैपेसिटी की वर्ब है हैज बीन अचीव्ड, है ना, एक्चुअल में अगर देखा जाए तो। दैट की वर्ब इज, प्रोजेक्ट्स की वर्ब है have been commission passive voice में। कह रहा है जी अब बताएगा हुआ क्या, इस 63 में से इतने सारे प्रोजेक्ट जो बनने थे उनका क्या हुआ। कह रहा है जी, अ, 4 projects have been cancelled by the centre's own admission due to tardy progress. कह रहे 4 प्रोजेक्ट तो थे वो तो हो गए कैंसिल ही, और कैसे हो गए, ये हुए हैं ड्यू टू वजह से या because of हमारी ढीली प्रोग्रेस की वजह से, लेजी काम की वजह से। और ये कैसे पता लगा, ये पता लगा by the centre's own admission. Centre की खुद की बात सुन लोगे, सेंटर का खुद का ही एडमिशन सुन लोगे, तभी आपको ये पता लग जाएगा। आगे बात समझ में, एडमिशन का मतलब होता है आप एक्नॉलेज कर लेते हो किसी चीज़ को कि हाँ ऐसा हुआ है। तो 4 प्रोजेक्ट तो अगर सेंटर की बात ही सुन लेना तो इस वजह से बंद हो गए क्योंकि सेंटर जो है उन प्रोजेक्ट को पूरा करने में थोड़ा सा ढीला जो है रहा।
प्रोजेक्ट्स की वर्ब है हैव बीन कैंसल्ड, एडमिशन का मतलब है एक्नॉलेजमेंट, टार्डी का मतलब है ढीला, लेजी, लैकेडेसिकल, है ना। कह रहा जी road blocks in the centre's estimate have been challenges in acquiring land with a clear title. कह रहे जो रोड ब्लॉक्स हैं, रोड ब्लॉक्स क्या होते हैं? जो आपकी रोड को ब्लॉक करें, जो आपके रास्ते को जाम करें, आपके रास्ते का ऑब्स्ट्रक्शन हो, बैरियर हो। कह रहे सेंटर के रास्ते का जो रोड़ा है, जो रोड ब्लॉक्स हैं, सेंटर के एस्टिमेट के हिसाब से, सेंटर की कैलकुलेशन के हिसाब से वो सारे के सारे रहे हैं ये सब, ये सब। अब उनको एक एक करके आपको बताएगा। पहला रोड ब्लॉक रहा है चैलेंजेस जो हैं एक्वायर करने में लैंड को क्लियर टाइटल के साथ। क्लियर टाइटल का मतलब है जिसके ऊपर किसी और का क्लेम या दावा ना हो। तो सेंटर बिल्कुल क्लियर लैंड जो है ना बड़े बड़े पार्क्स के लिए एक्वायर नहीं कर पा रहा। सबसे बड़ा चैलेंज सेंटर के सामने ये है। दूसरा चैलेंज क्या है जी? दूसरा यहाँ से शुरू हो रहा है, ठीक है, ये पहला था। दूसरा चैलेंज ये है कि setting up infrastructure necessary to transmit power produced at these parks to the grid. Setup करना उस ढांचे को जो जरूरी है ट्रांसमिट करने के लिए, भेजने के लिए उस पावर को जो प्रोड्यूस होगी इन पार्क्स पे, और कहाँ तक भेजना है, इनको भेजना है ग्रिड तक। ग्रिड का मतलब होता है बिजली की तारें, जो हमारा पूरा नेटवर्क है ना बिजली का, पावर हाउस का, ये सारे नेटवर्क को हम बोलते हैं grid. Electricity network is called grid. तो दूसरा हमारा चैलेंज यही है कि सोलर पावर को कैसे शहर के बाहर पैदा करके बड़े से पार्क में शहर के इलेक्ट्रिसिटी सिस्टम का पार्ट बनाया जा सके, उसके लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करना है वो बड़ा महंगा है। तीसरा चैलेंज क्या है? And in unusual disclosure environmental issues in Rajasthan and Gujarat. और एक बहुत ही अनयूजुअल डिस्क्लोजर में, एक बहुत ही अजीब से घोषणा में जो सेंटर, जो सेंटर ने की है, तीसरा इनका चैलेंज है एनवायरमेंटल इश्यूज, कहाँ पे? राजस्थान और गुजरात में। कैसे हुआ यहाँ पे? कह रहा है where projects have been halted because their transmission line encroach upon the habitat of the critically endangered great Indian bustard. कह रहे जहां पे प्रोजेक्ट्स को रोक दिया गया है, हॉल्ट कर दिया गया है, स्टॉप कर दिया गया है, क्योंकि उनका जो ट्रांसमिशन लाइंस है सोलर पावर को शहर तक लाने के लिए जो बिजली की लाइंस हैं वो एनक्रोच अपॉन कर रही हैं, वो इन्वेड इन कर रही हैं, वो कब्जा जमा रही हैं हैबिटेट पे, रहने वाले एरिया पे, बस्ती पे, critically endangered great Indian bustard की, इस पक्षी की जो क्रिटिकली बहुत ही गंभीर तौर पे एंडेंजर्ड है, जो लुप्त होने वाला है। तो ये अजीब सा इशू सेंटर के सामने आ रहा है कि राजस्थान गुजरात में तो इसलिए नहीं कर पा रहे क्योंकि हम जब भी लाइन को लेके आना चाहते हैं शहर तक, ये जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है ना, इसके घर से हमें होके गुजरना पड़ता है और ये इस वजह से हम जो है इस लाइन को ला ही नहीं पा रहे क्योंकि ये एंडेंजर्ड स्पीसीज है। आगे ना बात समझ में, लंबा सेंटेंस है लेकिन आपको बता दिया है सब चीज़ें एक एक करके इसने चैलेंजेस को बताया है। पहला चैलेंज हो गया ये एक्वायरिंग लैंड, दूसरा हो गया इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाना, तीसरा हो गया ये वाला है ना, एनवायरमेंटल इश्यूज। रोड ब्लॉक्स की वर्ब है हैव बीन, प्रोजेक्ट्स की वर्ब है हैव बीन हॉल्टेड, हॉल्ट का मतलब है रोकना, स्टॉप करना। ट्रांसमिशन लाइन के अपॉन है एनक्रोच अपॉन, एनक्रोच ऑन या अपॉन का मतलब होता है कहीं कब्जा जमा लेना, इन्फ्रिंज करना, इन्वेड करना, ट्रेसपास करना। हैबिटेट का मतलब होता है जिस एरिया में आप रहते हो, आपकी बस्ती, आपका हैमलेट, आपका रीजन, है ना। एंडेंजर्ड अगर कोई चीज़ है तो वो डेंजर में है, वो बहुत ही खतरे में है। देखो एंडेंजर एक वर्ब है, इसका मतलब है किसी को खतरे में डालना। इसी वर्ब की थर्ड फॉर्म क्या बन जाएगी, एडजेक्टिव बन जाएगी। एंडेंजर्ड मतलब जो खतरे में डाला जा चुका है, ऐसी प्रजातियां जो खत्म होने वाली हैं। चलो अब आ जाओ नेक्स्ट पैराग्राफ पे। अब ये बताएगा सोल्यूशन क्या है। ये तो थी समस्याएं। कह रहा जी notwithstanding its claims on international podia that it is on track to meeting renewable energy targets, it is no secret that India is lagging behind. कह रहा जी बावजूद इसके क्लेम्स के, इसके दावों के, और किसके भाई, इंडिया के, ऑफ कोर्स। नॉट विस्टैंडिंग का मतलब है डिस्पाइट या इंस्पाइट, बावजूद। कह रहा है बावजूद भारत के दावों पे जो है इंटरनेशनल पोडिया पे, इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पे, पोडिया मतलब प्लेटफॉर्म्स, प्लूरल वर्ब है प्लेटफॉर्म्स। और क्या दावा है कि इंडिया जो है ऑन ट्रैक है, बिल्कुल सही रास्ते है मीट करने के, जा मिलने के रिन्यूएबल एनर्जी के टारगेट्स को, जो टारगेट हमने सेट किए थे। हुआ ये कि ये कोई सीक्रेट नहीं है, it is no secret that India is lagging behind. India आज भी पिछड़ा हुआ है, लैग बिहाइंड कर रहा है। लैग बिहाइंड करना मतलब पिछड़ जाना। आगे सेंटेंस समझ में? दावे तो बहुत हैं कि हम सही कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअली में देखोगे तो बहुत पीछे हैं। इट की वर्ब इज, इट की वर्ब यहाँ भी इज, इंडिया की वर्ब इज लैगिंग। लैग बिहाइंड करना, पीछे रह जाना, पिछड़ जाना किसी रेस में। पोडिया बना है पोडियम से, पोडियम का मतलब होता है प्लेटफॉर्म, पोडियम है सिंगुलर। और जब भी ऐसे वर्ड्स का सिंगुलर से प्लूरल बनाते हो तो आप पीछे का अम या पीछे का अन ये निकाल के इसकी जगह लगा देते हो ए। पोडियम मतलब एक प्लेटफॉर्म, पोडिया मतलब बहुत सारे प्लेटफॉर्म। मीडियम मतलब एक मीडियम, मीडिया मतलब कई सारे मीडियम। बैक्टीरियम मतलब एक बैक्टीरियम, अगर बहुत सारे हैं तो क्या बन जाएगा? चलो बैक्टीरिया, करिकुलम और क्राइटेरियन तीनों को सभी लोग प्लूरल बनाएंगे। बनाओगे दिमाग में बैठेंगी ये चीज़ें। जितना जिन चीज़ों से इनकाउंटर होगा ना, उतना ही वो चीज़ें नेचुरली आपको आपके एग्जाम में बिना दिमाग पे जोर डाले यूज़ करने को आएंगी। बैक्टीरियम, करिकुलम और क्राइटेरियन तीनों ही सिंगुलर वर्ड्स हैं, लेफ्ट साइड में लिखे हुए हैं। राइट साइड में इनके प्लूरल बनाने की कोशिश करें। कहीं भी लिखो, पेपर पे, पेन पे, है ना, डालना कमेंट्स में जो लोग कमेंट्स में लिखना चाहते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। ये कॉन्सेप्ट आप देख चुके हैं, आज के क्विज में शायद आपसे पूछा जाए। आगे करें जी, by the end of 2022 India had committed to having in place one lakh seventy five thousand megawatt of renewable energy capacity with 1 lakh megawatt from the from solar power. तो इंडिया के टारगेट क्या है भाई? इंडिया के टारगेट ये है कि हमारा 2022 के अंत का टारगेट था कि हम कमिट कर चुके थे इस चीज़ को, और किस चीज़ को, कि हम हैव करेंगे इन प्लेस, हम रखेंगे अपनी जगह पे, और किसको, 1,75,000 मेगावाट की रिन्यूएबल एनर्जी की कैपेसिटी को, इतनी कैपेसिटी को जनरेट करेंगे। कहने का मतलब ये हैव इन प्लेस करेंगे। और किसमें से इतनी क्या, इसमें से 1 लाख जो है उसके होने के साथ ही विद 1 लाख मेगावाट पावर सोलर पावर से, सौर ऊर्जा से।
तो ये टारगेट दुनिया के सामने हमने किया था, एक पचहत्तर बनाएंगे, एक लाख सोलर से आएगी। इंडिया की वर्ब है हैड कमिटेड टू। अब देखो वो कॉन्सेप्ट जो ऊपर एरर थी वो आपको समझा देते हैं। वो एरर जुड़ी हुई है इस हैविंग से और इस मीटिंग से। देखो on track to meeting, committed to having, यहाँ पे मीट नहीं लिखा हुआ, टू मीट, यहाँ पे टू हैव नहीं लिखा हुआ, तो ऐसा क्यों हुआ? टू के बाद में वर्ब के आईएनजी फॉर्म क्यों लगाई गई? इसका सिंपल सा रीजन है, ये जो टू है ये इन्फिनेटिव का पार्ट नहीं है, ये है प्रेपोजिशन। और आपको कैसे पता लगेगा ये प्रेपोजिशन है? कुछ फ्रेजेज है हमारे पास में जिनके लास्ट में टू आता है तो वो प्रेपोजिशन ही होता है, और उन फ्रेजेस की एक लिस्ट मैंने आपको दिखाई हुई है, दिखा देता हूँ आपको अगेन। ये वो सारे फ्रेजेज हैं, इसमें आपको मिल जाएगा कमिटेड टू, कहाँ मिलेगा? कमिटेड टू, कमिट टू या कमिटेड टू कुछ भी हो सकता है, दोनों एक ही बात है। देखो कमिटेड टू के बाद में वर्ब के आईएनजी फॉर्म आनी चाहिए, कमिटेड टू आ गया ना तो इसलिए हैविंग लिखा हुआ है, कमिटेड टू और प्लस में वर्ब की आईएनजी फॉर्म या नाउन आना चाहिए। वैसे ही आपको यहाँ दिखेगा on way to, on path to, on course to, on route to, on road to, इन सब के बाद में ही वर्ब की आईएनजी फॉर्म आनी चाहिए, इसीलिए यहाँ लिखा हुआ है ऑन ट्रैक टू के बाद में वर्ब की आईएनजी फॉर्म। जब भी किसी रास्ते पे होते हैं ना, on way to, path to, track to भी लिख दो यहाँ पे, ट्रैक टू भी लिख दो, ऑन ट्रैक टू, है ना, ऑन ट्रैक टू। तो जब भी ऐसे आप किसी on track to, way to, path to, road to होते हैं तब भी टू प्रेपोजिशन होता है, वर्ब की आईएनजी फॉर्म अपने बाद लेता है। तो ये सारे फ्रेज आपको दिमाग में बिठाने पड़ेंगे। इनमें से कुछ तो इतने क्लासिक क्वेश्चन बनाते हैं इंग्लिश में, जैसे विद अ व्यू टू, इस पे बहुत सारे क्वेश्चंस मिलेंगे आपको आपके एग्जाम्स में। अपोज टू पे मिलेंगे, हैबिचुअल टू पे मिलेंगे, व्हेन इट कम्स टू पे मिलेंगे, ठीक है। कोशिश करेंगे आप जितना हो सके इनको बोलें लिखें। ये 25-30 फ्रेजेज हैं, इन पे आपको शर्तिया क्वेश्चन हर एग्जाम में एक मिल जाएगा। चलो अब ये जो एरर थी आपको, ये तो यहाँ पे बता दिया मैंने, ये तो सही है, है ना, ये भी सही है टू हैविंग, ये भी सही है टू मीटिंग। एरर ये है सर, ऊपर जाओगे तो खुद ही ये भाई साहब क्या कर रहे हैं, कमिटेड टू के बाद में वर्ब की बेस फॉर्म लगा के आ रहे हैं। कहाँ पे गया, अ, हम्म, based on a commitment to address. ये कमिटमेंट जो है ना, ये कमिटमेंट के बाद में भी आप टू के साथ में वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगाते हैं, चाहे कमिटेड हो, चाहे कमिट हो, चाहे कमिटमेंट हो, तीनों फॉर्म के अंदर ये लेता है वर्ब की आईएनजी फॉर्म। बढ़े आगे, चलो। हम्म, कह रहे जी हाउएवर, ये तो हो गया है ना, ये 1 लाख जो था हमने सोलर से निकालना था। कह रहा है however only around 61,000 megawatt of such capacity has been actually installed. तो एक पचहत्तर में से, एक पचहत्तर में से हमने तकरीबन सिक्स, इकसठ हज़ार की कैपेसिटी जो है उसको एक्चुअल में इंस्टॉल किया है, कमीशन किया है। कितना हो गया भाई, 50% से तो बहुत कम है, 40% है ना, तो 40% ही हम कर पाए हैं, तो इतना पीछे हम अभी भी हैं। कैपेसिटी की वर्ब है हैज़ बीन इंस्टॉल्ड। कह रहे हैं for a few years now there has been considerable hype around solar power achieving grid parity in India. अब इस सेंटेंस पे बहुत ध्यान देना। कह रहे हैं पिछले कुछ सालों से, for a few years now, एक कंसीडरेबल हाइप सी रही है, एक बहुत ज़्यादा शोरगुल सा रहा है। हाइप का मतलब होता है किसी चीज़ को लेके एडवर्टीजमेंट प्रमोशन, और ये किसके चारों तरफ रहा है ये एडवर्टीजमेंट प्रमोशन शोरगुल, सोलर पावर के अचीव कर लेने को, ग्रिड पैरिटी नाम की चीज़ को, और कहाँ पे, इंडिया में, भारत में।
अब ये ग्रिड पैरिटी क्या होता है जी, ये पूरा का पूरा आपको बताया गया है इन दोनों डैशेस के बीच में, तो इसको पढ़ लो। Meaning power companies are able to sell it at a price lower और as much as conventional sources. इसका मीन ये है कि पावर कंपनियां अब एबल होंगी कि वो सेल कर पाएंगी सोलर पावर को एक ऐसे प्राइस पे जो या तो कम है या फिर एज मच एज उतना ही है कन्वेंशनल सोर्सेज के जो परंपरागत पावर के सोर्स हैं। ग्रिड मतलब इलेक्ट्रिसिटी का नेटवर्क, पैरिटी का मतलब है बराबरी या इक्वालिटी। तो ये एक हाइप सी बनी हुई है कि इंडिया में ग्रिड पैरिटी आ गई है सोलर पावर की। सोलर पावर हम उतनी ही सस्ती बना पा रहे हैं जितनी हम कोयले से या जितनी हम क्रूड ऑयल को जला करके या थर्मल एनर्जी को जला करके बिजली बनाते हैं। आगे बात समझ में ना, तो ग्रिड पैरिटी का मतलब आपको समझना है। इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन, इलेक्ट्रिसिटी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके बराबर ही कॉस्ट आ रही है, सोलर से ग्रिड पैरिटी हो रही है। कह रहे लेकिन हुआ क्या, कह रहे तो ठीक है, कह रहे but this does not account for the subsidies और concessions front loaded by the government. कह रहे ये चीज़ अकाउंट फॉर नहीं करती है, ये जो ग्रिड पैरिटी का चल रहा है ना, इस चीज़ में बिल्कुल भी शामिल नहीं है वो वाली सब्सिडीज और वो वाली कंसेशंस। कंसेशन मतलब छूट या डिस्काउंट जो फ्रंट लोडेड होते हैं। फ्रंट लोड करने का मतलब होता है सामने से देना। जो फ्रंट लोडेड होते हैं बिना मांगे दिए जाते हैं सरकार के द्वारा बाय द गवर्नमेंट. आगे बात समझ में, इसलिए सोलर पावर हमें सस्ती लग रही है, सरकार बहुत इस पर सब्सिडी देती है। सब्सिडी जिस दिन बंद हो जाएगी ना, लोग घर पे सोलर प्लांट लगाना बंद कर देंगे, क्योंकि वास्तव में तो बहुत महंगी है ये। हाइप की वर्ब है हैज़ बीन, कंपनीज की वर्ब है आर, दिस की वर्ब है does not account for. Conventional का मतलब होता है परंपरागत। अकाउंट फॉर के दो मीनिंग है, किसी चीज़ का हिसाब देना या किसी चीज़ के लिए जिम्मेवार होना। ये चीज़ हिसाब नहीं देती है सब्सिडीज़ का। अरे ना बात समझ में, तो पहला वाला मीनिंग हिसाब देने वाला यूज़ किया गया है इस केस में। जब भी किसी चीज़ के दो मीनिंग बताया करूँ ना, आपके कान खड़े हो जाने चाहिए। अगर एक वर्ड के इंग्लिश में दो मीनिंग्स हैं तो आपको तो खास ध्यान देना उस वर्ड पे, कभी कोई मीनिंग पकड़ेगा कभी कोई मीनिंग पकड़ेगा, तो आपको दोनों मीनिंग्स उसके आने ही चाहिए। कंसेशन मतलब छूट, फ्रंट लोड करना मतलब सामने से किसी चीज़ को देना। अब लास्ट में आपको देगा छोटे से सजेशन, इंडिया को करना क्या है। कह रहा है while India should continue to expand its economy on the back of renewable energy. कह रहे जहां इंडिया को कंटिन्यू करना चाहिए, जारी रखना चाहिए एक्सपेंड करना अपनी इकोनॉमी को, अपनी अर्थव्यवस्था को, और कैसे, on the back of renewable energy, renewable energy की बैक पे। ऑन द बैक ऑफ का मतलब है विद द सपोर्ट ऑफ, इसकी पीठ पे सवार होकर के, इसकी कमर पे सवार होकर, इसके सपोर्ट के साथ। तो इसके हिसाब से इंडिया को इकोनॉमी को एक्सपेंड करने का सपना देखते रहना चाहिए। वहीं हुआ क्या, हुआ ये, the government must take a hard look at whether renewable power, solar, wind और nuclear meet standards of economic viability and environmental sustainability. सरकार को एक हार्ड लुक लेने की जरूरत है, एक बहुत ही कड़े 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 नजरिए से देखने की जरूरत है। Must take a hard look. और किस चीज़ पे भाई, हाँ या ना इस चीज़ पे कि जो रिन्यूएबल पावर्स हैं, चाहे वो सोलर हो, चाहे वो विंड हो, चाहे वो न्यूक्लियर हो, विंड और न्यूक्लियर और सोलर, करे जो रिन्यूएबल पावर है ना, ये मीट करती है नहीं करती उन सारी कसौटियों को, पैमानों को, स्टैंडर्ड्स को, जो है आर्थिक वायबिलिटी के इकोनॉमिक जो है अप्रोप्रिएटनेस के। वायबिलिटी का मतलब होता है किसी चीज़ का सर्वाइव करना, किसी चीज़ का अप्रोप्रिएट होना, और साथ ही साथ एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी के, एनवायरमेंट को भी बनाए रखने के। तो सरकार को फिर से एक बार देखना चाहिए कि कहीं ऐसा तो नहीं है रिन्यूएबल एनर्जी से हमने बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे सपने पाले हुए हैं, इकोनॉमिकली तो इम्पॉसिबल है, या एनवायरनमेंट के हिसाब से सही नहीं है, है ना। तो इस पर हार्ड लुक लेना चाहिए। गवर्नमेंट की वर्ब है, गवर्नमेंट की वर्ब है मस्ट टेक, इंडिया की वर्ब है should continue, on the back of मतलब with the support of, take a hard look का मतलब है गहरा विचार करना किसी चीज़ पे। पावर की वर्ब है मीट्स। कह रहे solar power may be valuable tool in India's energy transformation story, but it can not be the panacea for every need. कह रहे सोलर पावर एक वैल्यूएबल टूल हो सकता है, एक बहुत ही कीमती उपकरण हो सकता है इंडिया की एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन की कहानी में, कैसे इंडिया नॉन रिन्यूएबल से रिन्यूएबल सोर्सेज की तरफ जाएगा। कह रहे लेकिन ये नहीं हो सकता एक पेनिशिया, एक रामबाण हमारी हर ज़रूरत के लिए, फॉर एवरी नीड। पावर की वर्ब है, पावर की वर्ब है मे बी, इट की वर्ब है can not be. Simple sentence है ना। पेनिशिया मतलब एलिक्सिर, क्योर ऑल, है ना, एक ऐसी चीज़ जो सारी बीमारियों का इलाज करती है, पेनिशिया कहलाती है। और इसका बिल्कुल उल्टा है एक फेक मेडिसिन, एक फेक मेडिसिन जो कि आपको पेनिशिया की तरह बेची तो जाती है लेकिन वो निकलती है कुछ और, उसको हम बोलते हैं नॉस्ट्रम। नॉस्ट्रम। चलिए यहीं पर रैपअप करेंगे आज के सेशन को, जल्दी से बढ़ेंगे, एक सेकंड रुकना है ना, इसको ब्रैकेट्स में डाल देता हूँ। जल्दी से बढ़ना है अपने क्विज की तरफ और उसको करेंगे सॉल्व। चलो फर्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है इन कौन से डोमेन्स में, which of the following domains, कौन से एरिया में बड़े सोलर पार्क जो हैं वो सुपीरियर टू हैं, वो बेहतर हैं छोटे सोलर पार्क्स के या प्रोजेक्ट्स के। तो बड़े सोलर पार्क में कौन सी चीज़ ज़्यादा अच्छी होती है सोलर जो है छोटे के मुकाबले। इनमें कंटिन्यूस प्रोडक्शन होता है, इनके अंदर सेकेंडरी यूटिलिटी होती है बड़े पार्क्स की कि ये टूरिस्ट अट्रैक्शन बन जाते हैं। पर यूनिट कॉस्ट जो होती है आ, वहाँ पे कुछ फ़ायदा होता है बिजली जो प्रोड्यूस होती है उसकी, या फिर सब्सिडी ज़्यादा मिलती है वेस्टर्न कंट्रीज से बड़े सोलर पार्क्स को बनाने में। देख लो अब पूरे, अगर आपने लॉजिक से पढ़ा आर्टिकल तो इसमें मेरे ख्याल से ज़्यादा टाइम लगना नहीं चाहिए। एक बार खुद से कोशिश करो, फर्स्ट कमेंट में आंसर डाल रहा हूँ, वहाँ से चेक कर लेना। सेकंड देखो, according to the passage why the much advertised grid parity for solar power might not be true phenomenon. कह रहे पैसेज के हिसाब से जो बहुत मच एडवर्टाइज्ड या मच हाइप्ड ग्रिड पैरिटी की बात है सोलर पावर के लिए, हो सकता है वो क्यों एक सही फिनोमिनन ना हो। फिनोमिनन समझ गए ना, घटना वो सही चीज़ क्यों नहीं है। अगर आप पैसेज पढ़ेंगे तो पैसेज के हिसाब से क्या बताया गया आपको कि ग्रिड पैरिटी नाम की चीज़ क्यों गलत है, इस केस में क्यों अप्लाई नहीं हो रही है। हाई डिस्काउंट्स होते हैं थर्मल एनर्जी पे, हाई डिस्काउंट्स होते हैं, सब्सिडीज होती हैं सोलर पावर पे, फिक्स्ड कॉस्ट होती है सोलर पावर की, या एनर्जी जो है डिपेंडेंट होती है धूप पे, सनलाइट पे। तो कौन सा ऐसा रीजन है जिसको देख करके आप बोल सकते हो कि सोलर पावर में ग्रिड पैरिटी अभी आना बाकी है। तो करो कोशिश, है ना, अच्छे क्वेश्चन है, लेवल अच्छा है, बिल्कुल बैंकिंग लेवल के बना रहा हूँ, एसएससी से एक लेवल ऊपर, कोशिश आपको जरूर से करनी है।
थर्ड क्वेश्चन है टेल विंड्स, इसका मीनिंग आपसे पूछा है, मेरे ख्याल से आप बता दोगे। चौथे में पूछा है फेक मेडिसिन को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, तो ये भी आपको अभी भी करवाया है मैंने। और पांचवें में पूछा है कॉनन्ड्रम का क्या मीनिंग होता है, इनमें से सिनोनिम निकालना है, एनिग्मा, नॉस्ट्रम या क्वेस्ट। पांचों क्वेश्चंस के आंसर इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में, इसी लेक्चर के फर्स्ट कमेंट में पांचों के आंसर रखे हैं, जाके चेक कर लो। आउट ऑफ फाइव कितने मार्क्स मिले जरूर से बताना। मुलाकात।
कोर्सेज अवेलेबल हैं ऐप पे, जाके फ़ायदा ले सकते हो। टाइम रहते ही कोर्सेज का फ़ायदा लेना है, ऐसा ना हो लास्ट मोमेंट पे आकर के आप मैसेज करें सर पंद्रह दिन रह गए, एक महीना रह गया। अभी जब वक्त है पढ़ने का तो पढ़ाई पे पूरा ध्यान दो। कंटेंट सारा अवेलेबल है एप्लीकेशन पे, राइटिंग का, एसएससी का और बैंकिंग का। ऐप को जाओ, कमेंट सेक्शन से डाउनलोड करो, फर्स्ट कमेंट से लिंक रखा है। कोई भी क्वेरी हो, ये नंबर है व्हाट्सअप का, टीम से आप मैसेज करके बात कर सकते हैं व्हाट्सअप पे।